Hey guys welcome back to channel this is the YouTube boy video. एक बार फिर से आईपीएल का सबसे बड़ा एल क्लासिको खेला जाने वाला, जहां पर धोनी और रोहित की सेना आमने सामने होंगी। सुपर सैटरडे का सुपर मुकाबला है ये, बहुत ही मजा आने वाला है। पहले मुकाबले की हम बात करेंगे, यानी कि इस मुकाबले की हम बात करेंगे, लेकिन दूसरे मुकाबले का अपडेट हमारे टेलीग्राम चैनल पर आएगा। दूसरे मुकाबले की वीडियो का वेट मत करना, टेलीग्राम पर अपडेट आएगा, अभी से मैं आपको बता दे रहा हूं। तो इसलिए डिस्क्रिप्शन में जाना और वहां से हमारा टेलीग्राम चैनल फटाफट ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि दूसरे मुकाबले का अपडेट वहीं पर आएगा और इस मुकाबले का भी फाइनल अपडेट वहीं पर आएगा। तो ये जो मुकाबला है चेपॉक में खेला जाने वाला, पिछली बार धोनी की सेना एमआई के घर आई थी, मुंबई के किले को फतेह किया था। अब मुंबई की सेना आ रही है चेन्नई के किले को फतेह करने के लिए। पिच रिपोर्ट से शुरुआत करते हैं तो इस वेन्यू पर 25 मुकाबले अब तक खेले गए हैं। छाछठ मैच पहले बैटिंग करने वाली और संतावन मैच दूसरी पारी में बैटिंग करने वाली टीम जीती है। वैसे तो यहाँ पर एवरेज स्कोर 150 160 के आसपास का माना जाता है, बट इस आईपीएल में यहाँ पर हमें बड़े बड़े स्कोर देखने को मिले हैं। बैक टू बैक 200 प्लस यहाँ पे बन रहे हैं और चेस भी हो रहे हैं। आखिरी मुकाबले में पंजाब ने चेन्नई के खिलाफ 200 प्लस का टोटल आखिरी गेंद पे चेस किया था। उससे पहले भी आरआर यहाँ पे 200 ठोक के गई थी। तो जमकर रन यहाँ पे हमें देखने को मिले हैं, लेकिन एक चीज नहीं बदली है, रन बन रहे हैं लेकिन एक चीज नहीं बदली है, वो है स्पिनर्स का जलवा। जी हाँ, इस विकेट पे अभी भी हमें स्पिनर्स का जलवा देखने को मिला। स्पिनर्स विकेट चटका रहे हैं और दोनों टीमों के पास क्वालिटी स्पिनर्स हैं, तो ऐसे में मजा आने वाला है, रन्स भी देखने को मिलेंगे। मुझे लगता है 180 190 के आसपास का टोटल इस मैच में देखने को मिल सकता है। बात की अगर हेड टू हेड बैटल्स की, तो इन दोनों टीमों के बीच कुल सैंतीस हेड टू हेड मुकाबले खेलेंगे, जिसमें से सोलह सीएसके जीती है और इक्कीस एमआई जीती है। एमआई पलटन काफी आगे है। इस साल भी इन दोनों टीमों के बीच एक मुकाबला खेला गया था और वो मुकाबला बड़े ही आसानी से सीएसके ने जीत लिया था, मुंबई के किले को भेदा था, 150 160 पे मुंबई को रोक दिया था। लेकिन अब मुंबई की टीम फॉर्म में आ चुकी है तो बदला लेने के इरादे से उतरेगी। आइए अब टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं सीएसके की। दस मैच खेले, पांच जीते हैं, चार हारे हैं। आखिरी मुकाबला ड्रॉ हो गया था बारिश के कारण लखनऊ में, और वो मैच देखने में खुद गया था। पूरा पैसा वेस्ट हो गया। वैसे नहीं कह सकता, ऐसे नहीं कह सकते कि पैसा वेस्ट हो गया, क्योंकि धोनी की जो है कीपिंग तो कम से कम हमने देखी, कप्तानी तो देखी, उसमें ही मजा आया, उसमें ही एक अलग ही आनंद था। खैर, मुकाबला बहुत ही शानदार हो रहा था। चेन्नई की टीम मुकाबले पे पकड़ बनाई हुई थी, बहुत ही कमाल की गेंदबाजी कर रही थी और बैक टू बैक डिफीट जो मिल रहा है चेन्नई सुपर किंग को, वो मिल रहा है इनके गेंदबाजों के कारण। दो सौ प्लस इनके खिलाफ बन रहे हैं, दो सौ प्लस इनके खिलाफ चेस भी हो जा रहे हैं, लेकिन आखिरी मुकाबले में ये अपने कंसर्न को ओवरकम करते हुए नजर आ रहे थे। मतलब बैकफुट पर धकेल दिया था, इतनी मजबूत बैटिंग है एलएसजी की, बैकफुट पर ढकेल दिया था, एक सौ पच्चीस एक सौ तीस पे रोक दिया था। बस चार गेंदें बची थी, एक सौ पच्चीस ही बना पाई थी एलएसजी की टीम। और इनके जो मेन स्ट्रेंथ है, इनकी जो मेन ताकत है, वो है इनका स्पिन अटैक। इनके तीनों ही स्पिनर्स विकेट चटकाते हुए नजर आए, चाहे वो थिक्सेना हो, मोइन अली हो, जडेजा हो, सबने दो दो विकेट लिए। इवन जो है पथिराना ने भी दो विकेट निकाले, तुषार ने एक ओवर में सिर्फ एक रन खर्च किया। और अच्छी बात यह है कि भैया अब दीपक चहर भी वापस आ चुके हैं, जो कि इस वेन्यू पर अच्छी गेंदबाजी कर सकते हैं। पहले मुकाबले में महंगे साबित हुए, चार में इकतालीस खर्च किया, बट दीपक चहर बहुत ही क्वालिटी गेंदबाज है, चोट के बाद वापसी की, थोड़ा वक्त लगेगा लेकिन वो वापस आएंगे, फॉर्म में वापसी कर सकते हैं। तो ऐसे में अब धीरे धीरे चेन्नई की टीम अपने कंसर्न से ओवरकम कर रही है। बात की जाए इनकी बल्लेबाजी की, तो भैया बल्लेबाजी इस साल इनकी गजब की हुई है। कॉनवे गजब की फॉर्म में बैक टू बैक फिफ्टी जड़ रहे हैं और ऋतुराज के साथ मिलकर पावर प्ले में ही सारा मोमेंटम शिफ्ट कर दे रहे हैं और उस मोमेंटम को कैरी फॉरवर्ड कर रहे हैं रहाणे, जब जो कि बहुत ही गजब के फॉर्म में।
और इनका प्राइम टाइम चल रहा है, एक अलग ही वर्जन हमें देखने को मिला है। शिवम दुबे भी अच्छे फॉर्म में, तो ये दोनों खिलाड़ी जो है इस मोमेंटम को जो कि ऋतुराज और कॉनवे बना रहे हैं, जो दे रहे हैं, उसे कैरी फॉरवर्ड कर रहे हैं। धोनी भी अच्छे फॉर्म में, जो कि फिनिशिंग टच दे रहे हैं, तीन तीन गेंदों में, चार चार गेंदों में दो दो तीन तीन छक्के लगा दे रहे हैं। तो बल्लेबाजी इस टीम की स्ट्रेंथ रहने वाली। मोइन अली का बल्ला अभी तक नहीं चला है, जडेजा का बल्ला भी उतने अच्छे से नहीं चला है, बट स्टिल इस टीम की बैटिंग बहुत ही खतरनाक नजर आ रही है। रायडू का बल्ला अभी तक नहीं चला है, बट फिर भी इस टीम की बैटिंग बहुत खतरनाक नजर आ रही है। डीप बैटिंग है, बहुत ही बड़ी बैटिंग लाइनअप इस टीम के पास मौजूद है। साथ ही साथ होम एडवांटेज भी इस टीम के साथ रहने वाला है। टॉप फोर की बात की जाए तो कॉनवे पहले टॉप फोर हो सकते हैं। पिछली पांच पारियां देखी जाए तो 92, 56, 77, 83 बैक टू बैक बड़ी पारियां इनके बल्ले से आई है। इस वेन्यू पर सिर्फ चार पारियों में दो सौ छियासठ रन बना चुके हैं, मतलब कि हर मैच में अस्सी रन से ज्यादा। एमआई के खिलाफ दो डक इनके जरूर है, दो मैच के लिए दो डक जरूर है, लेकिन इस मैच में एक अच्छा मौका है, फॉर्म है, मौका है, दस्तूर है एमआई के खिलाफ अपना रिकॉर्ड सुधारने का। ऋतुराज पैंतीस चालीस हर मैच में बना रहे हैं, इनका भी रिसेंट इनिंग देखा जाए, पिछले पांच मैचों की पारियां देखी जाए तो हर मैच में ये रन बना रहे हैं, पैंतीस चालीस करके दे रहे हैं। एमआई के खिलाफ नंबर्स भी अच्छे हैं तो ये भी अच्छा खेल सकते हैं। रहाणे बहुत ही कमाल के फॉर्म में है और गजब कूटा था आखिरी बार जब ये टीम इस साल टकराई थी तो मुंबई को गजब कूटा था, इकसठ रन बनाए थे बहुत ही कम गेंदों में। और वैसे भी इनके नंबर्स बहुत ही अच्छे हैं, सिर्फ बाईस तेईस पारियों में छह सौ छियासी रन एमआई के खिलाफ बना चुके हैं, तो रहाणे टॉप फोर हो सकते हैं। उसके अलावा मोइन अली दो विकेट आखिरी गेम में लिया था और यहाँ पर अगर थोड़ा सा भी टर्न मिला तो इस मैच में अच्छी गेंदबाजी कर सकते हैं। जडेजा दो विकेट, तीन विकेट, एक विकेट हर मैच में ले रहे हैं। आखिरी मिनट में एमआई के खिलाफ तीन विकेट लिया था, इस मैच में टॉप फोर साबित हो सकते हैं। तुषार देशपांडे दो विकेट, तीन विकेट हर मैच में निकाल रहे हैं, इस मैच में भी निकाल सकते हैं। और आखिरी मिनट में एमआई के खिलाफ ये भी दो विकेट लिए थे, इस मैच में भी टॉप फोर साबित हो सकते हैं। बात की जाए अगर मुंबई इंडियंस की तो नौ मैच ये खेले हैं, पांच जीते हैं, चार आ रहे हैं। और अगर ये मुकाबला जीतते हैं ये तो सीधे टॉप फोर में आ जाएंगे, अगर हारते हैं तो फिर जहां हैं वहीं रहेंगे या फिर नीचे भी जा सकते हैं, लेकिन जीतेंगे तो सीधे टॉप फोर में इनकी एंट्री हो जाएगी। इस साल पहली बार बैक टू बैक मुकाबले जीत कर आ रहे हैं। पहले दो सौ चौदह चेस किया, दो सौ बारह चेस किया, मतलब दो सौ दस, दो सौ चौदह चेस करना बैक टू बैक बहुत बड़ी बात होती है। बैटिंग बहुत ज़्यादा खतरनाक फॉर्म में है। आखिरी मैच में ईशान ने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करी थी, ग्रीन लगातार विस्फोटक पारियां खेल रहे हैं और स्काई थोड़ा ऐसा लग रहा था कि सूर्य अब अस्त हो रहा है, सूर्य अब जो है ढलान के कगार पे है, लेकिन ये सूर्य अस्त होने वाला नहीं है, ये सूर्य जो है चमकने वाला है और एक बार फिर से सूर्य चमकने लगा है। बैक टू बैक फिफ्टी आ रही है सूर्य कुमार यादव के बल्ले से। आखिरी मुकाबले में इकतीस गेंदों पे छाछठ रन बनाया था। डेविड और तिलक वर्मा को फिनिशिंग का रोल मिला है और बहुत ही अच्छे तरीके से ये रोल निभा रहे हैं, मतलब कि दस दस गेंदों पे बीस बीस तीस तीस रन ये दोनों बना रहे हैं। दो युवा खिलाड़ियों को फिनिशिंग की जिम्मेदारी दी गई है और बहुत ही अच्छे से निभा रहे हैं। गेंदबाजी की बात की जाए तो गेंदबाजी इनके लिए कंसर्न बनी हुई है। इवन चेन्नई से भी खराब इनकी गेंदबाजी लाइनअप है। जोफ्रा जैसा बड़ा नाम है लेकिन चार ओवर में छप्पन रन जोफ्रा खर्च कर रहे हैं। अ, अरशद खान चार ओवर में अड़तालीस रन खर्च कर रहे हैं। ग्रीन विकेट जरूर चटका रहे हैं लेकिन इकोनॉमी पे कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं। सिर्फ चावला अच्छी इकोनॉमी से गेंदबाजी कर रहे हैं और विकेट्स भी ले रहे हैं। सिर्फ एक गेंदबाज की टीम चल रही है, बाकी सभी के सभी बहुत ज़्यादा रन खर्च कर रहे हैं। तो गेंदबाजी इस टीम की मेजर कंसर्न है जिसका फायदा चेन्नई की टीम उठा सकती है। टॉप फोर की बात की जाए तो स्काई बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, पिछली पांच पारियां देखी जाए तो तीन फिफ्टी आई है, आखिरी मैच में भी फिफ्टी जड़ी थी। बहुत ही हेल्दी स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी करें, टॉप ऑफ हो सकते हैं। ईशान ने आखिरी मैच में पचहत्तर बनाया था, फॉर्म में वापसी किया था, इस मैच में भी अच्छी बल्लेबाजी कर सकते हैं। चावला हर मैच में दो विकेट ले रहे हैं, इनकी पिछली पांच पारियां देखी जाए तो हर मैच में दो दो विकेट आया है, इस, इस मैच में भी दो विकेट ले सकते हैं। वैसे भी स्पिनिंग ट्रैक है चेपॉक का। टीम डेविड बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, अगर टॉप ऑर्डर कोलैप्स करता है तो इनकी बल्लेबाजी जल्दी आ सकती है और इस मैच में रन कर सकते हैं। ग्रीन भी बैटिंग और बॉलिंग दोनों से अच्छे फॉर्म में, हाँ रन खर्च कर रहे हैं लेकिन विकेट चटका रहे हैं, रन बना भी रहे हैं, तो ये भी टॉप ऑफ ओवर साबित हो सकते हैं। बात की जाए अगर हमारी फैंटेसी टीम की, तो हमारी फैंटेसी टीम के कैप्टन रहेंगे कॉनवे और रहाणे में से कोई एक, ठीक है। टॉस के बाद फाइनल डिसाइड करूंगा कि फाइनल टीम में कैप्टन रहाणे रहेंगे या फिर कॉनवे। फिलहाल कॉनवे को बनाया है और वाइस कैप्टन के लिए भी दो पिक है, एक चावला और एक जडेजा। फिलहाल मैंने चावला को बनाया है, टॉस के बाद डिसाइड करूंगा कि चावला को बनाना है या फिर जडेजा को। बाकी फाइनल अपडेट टीम आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर आएगी और दिन के दो मुकाबले हैं, दूसरे मुकाबले की वीडियो नहीं आएगी तो दूसरे मुकाबले का अपडेट भी हमारे टेलीग्राम चैनल पर ही आएगा, तो टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना। आइए अब बात करते हैं फाइनल वर्डिक्ट की, final prediction and possible outcome की। तो मेरे एनालिसिस के अनुसार ये जो मुकाबला है फिफ्टी फिफ्टी का है, बट मुझे लगता है कि सीएसके की टीम ये मुकाबला जीत सकती है। जी हाँ, अकॉर्डिंग टू मी सीएसके में भी the winner of this match. बाकी मैं तो हमेशा से कहता हूं कि ये मेरा एनालिसिस है, ये सारी वीडियो देखने के बाद, सारा ओवरव्यू सुनने के बाद आपका एनालिसिस क्या कहता है वो ज़्यादा मैटर करता है। Make your own call, make your own decision. दिन के दो मुकाबले, दूसरे मुकाबले की अपडेट के लिए टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना। धन्यवाद।